हाई फ्रेंड हमने बहुत सारी वीडियो देखी हैं कि web server कैसे configure करते हैं कि नॉर्मली जो हम web server configure करते हैं windows server family पर गठाए है थे हमने भी बहुत सारी वीडियो बनाई है इसके विहाब पर कि is server web server क्या बता है उसा configure कैसे करते हैं अबने सरवर पे आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं थोड़ा हट के लिए आपके पास सरवर नहीं है तो किया आप यूज नहीं करते हैं अगर आप के पास देक्स्टॉप मसील है विंडू 10 है विंडू 11 है तो उस पर भी आप वेब सरवर कर सकते हैं तो दोस्तों आज हम बीडियों में यहीं सीखने वाले हैं कि हम Web Server कैसे कोंफिगर करें अपने बंडो 10 मशीन पर बंडो 11 मशीन पर एवन वेप Server के साथ साथ SAP p.p.p.p. server Directory Browsing server कैसे कंफिगर कुआइगा लास्ट वीडियों भी भी हमने देखा था कि आपको क्या करना है यहां पर आप दर्खेंए आयने होता है मैंने तो अभी हमने क्या करना है यहां पर चलाना है आपको आप्लिकेशन विजार्ड आप्लिकेशन विजार्ड कंट्रोल पैनल जायेंगे तो यहां से कर सकते हैं तो आपको क्या करना है यह इन विल्ड फीचर होता है इसको just enable करना होता है तो में क्या करना है टर्न विंदो फीचर ओन और और यहां पर हमें सर्च करना है इंटरनेट इनिफोर्मेशन सर्विस आई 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 एस ठीक है इसको बैप सर्वर भी बोलते हैं अगर आपको नहीं चाहिए तो नहीं कर सकते हैं और यहां पर आपको आयस मैनेश्मेंट कंसोल सेलेक्ट करना है ठीक है इसी से हमारा काम सब्सक्राइब करते हैं थोड़ा स्टैम लगाएगा जो भी रिक्वार्ड फाइल है उसको पेच करके यह स्टोल करेगा और आपके विंदो टेन विंदो इलेवन मसीन को वो कंपाइटिबल बनाएगा अज़ा बैप सर्वर यह बैप सर्वर की तर अप्लाइंग चेंज़ेश तो हार्ड़ी फाइव तो टेन मिंट्स लगाता है इस अब तो मतलब जो भी आपकी कॉंपिएशन है जिसके सब्सक्राइब से ठीक है यह हो गया हमारा इसलिए ओपन कर लेते हैं एक बार आइनेट एमजी आट यह रिखिए बैप सब्सक्राइ यह होती है दोस्तों डिफॉल्ट वेबसाइट अल्री एक साइट बनी होती है अगर आप इसे ब्राउस करेंगे सब्सक्राइब करना है अच्टिप कॉलन डबल स्लेस लोकल होस्ट ठीक है यह डिफॉल्ट जो वेब सरूबर होता है वह इसका पेज होता है तो अब हमने लोकल होस्ट क्यों लगा दोस्तों अब लोकल होस्ट इसने लगा है क्योंकि हम लोकली यूज कर रहे हैं इसी सिस्टम पर आगे मैं बताऊंगा कि लोकल होस्ट कि जगर क्या लगा सकते है ठीक है तो चलिए फटा पर एक हम अपना डारिक्टरी में ब्राजर सरव होती है तो सब्सकίτι है को multiple website को सेंबकर नहीं कर सुछते है और आपके पास hostname भरी domain name नहीं तो को से दिखते हैं मैं अगर तहों एक website बरा लिन करना है जिसको आपको ब्राउज करना है तो मैं क्या करता हूं यह एक फोल्डर है डेमो के लिए हाला कि आप जो भी चाहिए वो कर सकते हैं कोई प्रॉलम नहीं है कि यह बाइड डिफॉल्ट पर देड़ा ठीक है अगर आपके पास मल्टिपल माली होस्ट नेम रहता तो यहां कर देते तो सेम पर चल जाता कोई प्रॉलम नहीं होती है अब तो हम में क्या करना है हमारे पास ऐसा कुछ है नहीं है तो मैं क्या करतो चेंज करके चला होगा तो कि कर दिया मैंने पोकि करने के बाद अभी देखेंगे तो यह वेबसाइट चेंज होगी होगी लोकल होस्ट कॉलन सर्विस इनेबल है बाइडफोल्ट क्या होता है अब जाएंगे यहां पर डारेक्टरी ब्राउजिंग में बाइडफोल्ट यह दिसेबल होता है जब डिसेबल होगा तो आपको कैसे दिखेगा तो आपको क्या करना है इसको अगर आप ब्राउजर सर्वर यूज करना है त जो भी उस डारेक्ट्री में फाइल फोल्डर होगे वह आपको दिखने लगी है इस टाइब से ठीक है कि करना पड़ेगा इसकी आई-पी के तुरू करना पड़ेगा चल दे है कि हमारी आई-पी क्या है आई-पी कॉंटिक टिक है तो आप देख पा रहूंगे यह हमारे सिस्टम की आई-पी को प्रेश कर देंगे और गोगे तो आप लोगों को समझ में आया होगा कि डारेक्ट्री ब्राउजिंग सर्वर क्या होता है और अपने लोकल सर्वर को और मिन लोकल डेक्स्टॉप मसीन को आज बेप सर्वर कैसे यूज कर पाएगा तो आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हैं तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नेक्स्ट लॉप्टे के साथ इसी के साथ थैंक्यू सुमस्ट पॉस्टिंग अबनेश्टॉट